देखो, अगर आप इंटरनेट पर रहकर पैसे कमा रहे हैं, जॉब कर रहे हैं या फिर फ्रीलांसर हैं, तो सिंपल है, आपने अपने सारे सोशल मीडिया अकाउंट भी बना के रखे होंगे। आपने फेसबुक पर अकाउंट बनाया होगा, इंस्टाग्राम है, व्हाट्सएप है, ट्विटर है, linkedin है। तो मैं आपसे भाई यही कहूंगा कि आपको इन सभी सोशल मीडिया अकाउंट पर अपनी एक Professional Profile Photo लगानी चाहिए। क्यों? क्योंकि जब कोई कंपनी या फिर कोई यूजर प्रोफाइल को स्क्रॉल करता है और आपकी प्रोफाइल फोटो एक प्रोफेशनल और गुड लुकिंग है, तो सिंपल है, आपका अकाउंट अच्छे से विजिबल होगा और इतनी अच्छी प्रोफाइल फोटो की वजह से हो सकता है कि वो आपसे कांटेक्ट करे, आपको प्रोजेक्ट या फिर जॉब मिल सके। तो अब तक जैसे हम प्रोफाइल फोटो लगाते थे, जैसे कि कभी-कभी हम सेल्फी कैप्चर करके लगा देते थे, कभी ऐसे ही नाइट सीन या फिर थोड़ी सी नॉइज वाली फोटो लगा लेते थे, कभी-कभी तो एक पूरी की पूरी फोटो लगा लेते थे। तो इस तरह की जो हम प्रोफाइल फोटो लगाते थे, अब इन प्रोफाइल फोटो की जगह पर हम एक Professional Profile Photo लगाएंगे, लाइक कुछ इस तरह की, यानी कि इन सभी प्रोफाइल फोटो को हम रिप्लेस करने वाले हैं। तो चलिए बताता हूं कि कैसे आपको इन सभी प्रोफाइल फोटो को बनाना है, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो भाई देखो, वीडियो एडवांस में कह रहा हूं, लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर देना। प्रोसेस थोड़ा सा लंबा है, थोड़ा सा लेजी है, बट यार वीडियो अगर आपने एक बार प्रॉपर देख लिया ना, तो आप इस तरह की प्रोफाइल फोटो अभी बना पाएंगे बिल्कुल फ्री में, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम इरफान और आप देख रहे हैं itech. सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि आपके पास लैपटॉप या फिर कंप्यूटर होना चाहिए, क्योंकि ये उस पर काफी अच्छे से काम करता है। बट अगर नहीं है तो टेंशन मत लीजिएगा, आप अपने स्मार्टफोन में भी इसे ट्राई कर सकते हैं। बट क्या है ना, स्मार्टफोन में ये काफी छोटा छोटा सा दिखाई देगा, आपको अपने हिसाब से इसे एडजस्ट करना होगा। खैर, अब आपको पहले जाना है एक वेबसाइट पर और उस वेबसाइट की लिंक मैं आपको इस वीडियो के Description में दे दूंगा, ऑनलाइन प्रोफाइल फोटो के नाम से। सिंपल आप उस वेबसाइट पर क्लिक करें, वहां पर आपको एक लाल बटन मिल जाएगा ऑनलाइन प्रोफाइल फोटो के नाम से। आपको उस लाल वाले बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहां पर आपको एक प्ले बटन मिल जाएगा। सिंपल है, आपको इस प्ले वाले बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये प्रोसेस होगा, यहां पर बहुत सारे कोड आएंगे, लिंक्स आएगी, टेंशन मत लीजिएगा। आपको क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करना है और यहां पर आपको एक ऑप्शन देगा running on public URL. Simple है, आपको इस यूआरएल पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद एक नया यूजर इंटरफेस दिखाई देगा। अब यहां पर सबसे पहले आपको इमेज ऐड करनी है, तो इसके लिए आपको जाना है इनपुट इमेज में। अब यहां पर क्लिक करने के बाद कुछ नए और ऑप्शन दिखाई देंगे। अब यहां पर आपको थर्ड वाला ऑप्शन इन पेंट और आउट पेंट को सिलेक्ट करना है। अच्छा, यहां पर सिलेक्ट करने के बाद आपको अपनी फोटो अपलोड करनी होगी। आप ड्रैग एंड ड्रॉप का भी यूज कर सकते हैं या फिर क्लिक करके अपलोड भी कर सकते हैं। फटाफट से यहां पर मैं मेरी एक इमेज अपलोड कर देता हूं। ध्यान ये रखना कि जो भी इमेज आप अपलोड करें उसकी क्वालिटी थोड़ी सी हाई हो और एकदम स्ट्रेट फोटो हो, लाइक कुछ इस तरह की। अच्छा, अब यहां पर कुछ और काम करने हैं। पहले आपको इसे पेंट करना होगा। क्यों? क्योंकि हमें सारी चीजें हटा देनी है। तो इसके लिए आपको यहां पर राइट साइड पर एक पेंट का बटन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है और अपनी ब्रश की साइज को एडजस्ट कर लेना है, छोटा बड़ा अपने हिसाब से कर लेना है और ये सारी चीजें पेंट कर देनी है। यानी कि आपकी फोटो में एक्स्ट्रा कोई चीजें है ना, उन सबको पेंट कर दो। बस आपको अपना सर बचा के रखना है, नहीं तो वो पेंट हो जाएगा तो फिर फोटो अच्छे से बनेगी नहीं। तो अच्छे से पेंट कर दो, लाइक कुछ इस तरह से। आप देख लो मैंने कैसे पेंट किया है। पेंट करने के बाद अब सबसे खास चीज की बारी आती है और वो है प्रॉम्प्ट की, और बिना प्रॉम्प्ट के एआई काम नहीं करता है, तो आपको प्रॉम्प्ट चाहिएगा। तो कहां है प्रॉम्प्ट? तो देखिए प्रॉम्प्ट के लिए भी आपको इस वीडियो के Description में जाना होगा। यहां पर आपको मैं प्रॉम्प्ट के नाम से एक लिंक दे दूंगा, आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे, आप मेरी वेबसाइट से उन सभी प्रॉम्प्ट को कॉपी कर सकते हैं। यहां पर मैंने डिफरेंट डिफरेंट प्रॉम्प्ट बनाए हैं, बस आपको प्रॉम्प्ट कॉपी करना है और एक बार आपने प्रॉम्प्ट कॉपी कर लिया, इसके बाद आपकी लाइफ जिंगा लाला। अब जितने भी प्रॉम्प्ट आप कॉपी करते हैं, सिंपल आप इन सभी प्रॉम्प्ट को यहां पर ऐड कर दीजिएगा। इसके बाद आप जनरेट पे क्लिक करके इमेज को जनरेट कर सकते हैं। बट यहां पर कुछ एडवांस ऑप्शन है जिसके बारे में थोड़ी चीजें मैं आपको बताना चाहूंगा। सिंपल है, आपको एडवांस पे क्लिक करना है। अब यहां पर अगर आप स्क्रोल अप करेंगे तो आप यहां पर परफॉर्मेंस को चेंज कर सकते हैं, स्पीड वगैरह चेंज कर सकते हैं, इमेज ऑफ नंबर्स चेंज कर सकते हैं। दो इमेज बनाना चाहते हैं, चार पांच छह, तो वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। और एडवांस में जाएंगे तो कुछ और एक्स्ट्रा ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। बट देखो अगर आपको थोड़ा बहुत नॉलेज है एआई इमेज बनाने का तो ठीक है, नहीं तो मत करना। अब यहाँ पर फटाफट से मैं इसे जनरेट कर देता हूँ। जनरेट वाले बटन पे मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी इमेज बनना स्टार्ट हो गई है। एक बात का ध्यान रखना कि जो भी आप फोटो अपलोड करते हैं उसकी क्वालिटी थोड़ी सी हाई होनी चाहिए। अगर क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है तो फिर थोड़ी दिक्कत आ सकती है। और प्रॉम्प्ट को आपको प्रॉपर डालना है। यहाँ पर जितने भी प्रॉम्प्ट है सारे प्रॉम्प्ट आपको इस वीडियो के Description में मिल जाएंगे, वहां से आप कॉपी करके उन प्रॉम्प्ट को यूज कीजिए। और आप देख सकते हैं हमारी एक इमेज बनकर आ चुकी है और दोनों इमेज बन गई है फटाफट से। वैसे मैंने वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड किया था। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं यार इमेज बहुत अच्छे से बनी है। हाँ मैं मानता हूं पीछे एक व्हाइट कलर का सर के पीछे पट्टा आ रहा है, बट यार सही है, ऑलमोस्ट इमेज तो भाई बहुत सही लगी, एकदम प्रोफेशनल इमेज है। हम इसे फेसबुक, इंस्टाग्राम, linkedin सब जगह पे अपलोड कर सकते हैं। तो अब बारी आती है इसे डाउनलोड कैसे करें। तो देखिए डाउनलोड के लिए यहां पर आपको ऊपर की तरफ डाउनलोड का बटन मिल जाएगा, सिंपल यहां पर क्लिक करके इसे डाउनलोड कर लें। अच्छा एक और बात मैं आपसे कहना चाहूंगा, देखो वीडियो को यार शेयर कर दो, खास तौर पर अपने उन दोस्तों को जो ऑनलाइन वर्क करते हैं या फिर जॉब ढूंढ रहे हैं या फिर कुछ भी ऐसा काम कर रहे हैं जिनके लिए इस तरह की प्रोफाइल बनाना बहुत ही ज्यादा जरूरी है, तो उन्हें वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि वो भी अपनी Profile Photo को अपडेट कर लें और आप भी अपडेट कर लें। और वैसे भी मुझे बताना वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। नेक्स्ट वीडियो किस तरह के टॉपिक पर चाहिए वो भी आप मुझे बता सकते हैं, तो जरूर से कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए सिंपल है चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तब तक अपना ध्यान रखिएगा दोस्तों, टेक केयर, बाय। और हाँ, हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कीजिएगा।